हेलो गाइस, हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी को स्वागत है और मैं भारती भवन का ऊंचाई दूरी चैप्टर का मैं कुछ क्वेश्चन मैं लेकर के आया हूं जो दोस्तों, जो कि हम चौदह का पहला नंबर क्वेश्चन बनाने जा रहे हैं। और आप अगर एक से लेकर के तेरह तक का क्वेश्चन नहीं देखे हैं दोस्तों तो प्लेलिस्ट में सारा का चैप्टर वाइज बना हुआ है क्वेश्चन, आप जाकर के प्लेलिस्ट भी दोस्तों देख सकते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या है कि भूमि के एक बिंदु से एक 20 मीटर ऊंचे भवन के शिखर पर लगी एक संचार मीनार के तल और शिखर के उन्नयन कोण। देखिए क्या कर रहा है कि भूमि के एक बिंदु से एक 20 मीटर ऊंचे भवन पर शिखर। देखिए क्या है, यहाँ कह रहा है क्या कि एक भूमि है। देखिए यहाँ, यह भूमि का मतलब क्या हो गया, जमीन है, ठीक है। आप समझ लीजिए ये जमीन है। बोल रहा है कि एक बिंदु से 20 मीटर ऊंचे भवन के शिखर लगी है। यहाँ पर जो है ना 20 मीटर एक भवन लगा हुआ है, ठीक है, शिखर लगी है एक संचार मीनार के तल और शिखर के उन्नयन कोण। देखिए इसके ऊपर जो है ना एक क्या लिखा हुआ, एक लगा हुआ है, एक संचार मीनार का भी तल लगा हुआ है इस पर, ठीक है। अब क्या कह रहा है ये कि उन्नयन कोण 45 डिग्री और 60 डिग्री का कोण बनता है। देखिए पहले क्या बना होगा, यहाँ पर ये मीनार यहाँ तक रहा होगा तो ये 45 डिग्री का कोण बन गया, ठीक है। और इसके बाद ये कितना डिग्री का कोण बन गया यहाँ पर, तो ये 60 डिग्री का बन गया दोस्तों, इस प्रकार से है, देख लेते हैं यहाँ पर ये 60 डिग्री का कोण बन गया, ठीक है। तो देखिए ये क्या हो गया, यहाँ आप ले लेते हैं ए बी सी, ठीक है, और ये संचार मीनार यहाँ तक है, इसका क्या हो गया डी मान लिए। तो मीनार की ऊंचाई ज्ञात करना है, तो दोस्तों इसी चीज का ऊंचाई हमको ज्ञात करना है, ठीक है। तो हम कैसे करेंगे, अब यहाँ लिखेंगे हल, ठीक है। अब देखिए ये तो हमको पता है नहीं, ये एडी पता नहीं है, तो एडी को सपोज दैट हम एच मान सकते हैं, ठीक है। पहले तो हमको लिखना पड़ेगा, क्या लिख लेते हैं, अब देखिए पहले हम क्या लिखते हैं, लिखते हैं पहले त्रिभुज किसमें निकाल लेते हैं। और यहाँ एक बात कि ज़मीन के भी आधार भी हमको कुछ नहीं दिया हुआ है, ज़मीन के भी दूरी नहीं दिया हुआ है, ठीक है। तो ज़मीन की दूरी हमको x मानना पड़ेगा इसमें, ठीक है। अब देखिए हम क्या करते हैं, पहले निकालते हैं त्रिभुज ए बी सी में, लिखते हैं क्या, त्रिभुज ए बी सी में, ठीक है। पहले हम त्रिभुज ए बी सी में लिखते हैं। अब इसके बाद देखिए क्या करते हैं, ठीक है दोस्तों। अब क्या लिख लिए, त्रिभुज ए बी सी में। अब देखिए क्या क्या हमको दिया है, देखिए ए बी, ए बी बराबर कितना हमको दे दिया, 20 मीटर दे दिया, ठीक है। थीटा बराबर क्या है, थीटा बराबर हमको 45 डिग्री है, ठीक है। इसके बाद हमको क्या, तो बी सी भी हमको पता नहीं, तो लिखना पड़ेगा यहाँ माना बी सी बराबर एक्स लिखना पड़ेगा, जिसको हम क्या कहेंगे यहाँ, इस ये आधार का काम करेगा और ये लंब का काम करेगा, इसको लंब लिख लेते हैं, लंब अर्थात ऊंचाई, ठीक है। हम इसको इतना लिख लिए। अब देखिए, अब फार्मूला से हम फार्मूला में क्या लगाना पड़ेगा, लंब आधार कौन फार्मूला में, टेन में आ जाएगा। तो यहाँ लिखना पड़ेगा हमको प्रश्न से, प्रश्न से टेन थीटा बराबर क्या होगा, लंब बटे आधार। तो देखिए टेन थीटा की जगह 45 डिग्री और लंब के मान हो गया 20, अब बटे आधार के मान क्या है एक्स। अब हम यहाँ क्या करेंगे, टेन पैंतालीस का मान एक होगा बराबर 20 बटे एक्स। अब इसके नीचे नहीं कुछ तो क्या लिखना पड़ेगा, एक। अब देखिए एक में एक से गुना करेंगे एक्स हो जाएगा, अब 20 में एक से गुना करेंगे 20। तो आपको हम बता दें एक्स का वैल्यू अर्थात बी सी, जिसको हम लोग आधार माने हैं, बी सी का वैल्यू कितना पता हो गया हमको, तो 20 पता हो गया, ठीक है। अब क्या करना है सो देखिए, अब लिखते हैं क्या, अब देखिए यहाँ अब, अब पूरा त्रिभुज में निकालना पड़ेगा, किसमें, देखिए अब पूरा त्रिभुज में क्या निकालेंगे, डी बी सी में निकालना पड़ेगा, ठीक है, डी बी सी में निकालना पड़ेगा। तो डी बी का लंबाई कितना हो जाएगा, 20 और प्लस एच हो जाएगा, 20 प्लस एच लेना हमको पड़ेगा जो डी बी का लंबाई हो जाएगा। तो देखिए अब हम क्या करते हैं, लिखते हैं त्रिभुज डी बी सी में, ठीक है, त्रिभुज डी बी सी में। अब हम इसको क्या करेंगे, देखिए अब यहाँ लिखेंगे डी बी या बी डी लिख सकते हैं, क्या हो जाएगा, 20 प्लस एच हो जाएगा। इसके बाद बी सी, देखिए दोस्तों बी सी का वैल्यू तो हमको पता नहीं था, लेकिन कितना आ गया है, तो बी सी का वैल्यू अब हमको पता हो गया है 20, लेकिन क्या करेंगे इसमें भी एक्स से लेके चलेंगे, ठीक है। और थीटा बराबर कितना हो गया, तो 60 डिग्री हो गया, ठीक है। अब क्या करेंगे, देखिए यहाँ ये क्या चीज़ का काम किया था, ये लंब है और ये आधार ही है। तो अब देखिए इसमें भी क्या करना पड़ेगा हमको, फार्मूला लगाना पड़ेगा, वही फार्मूला, कौन सा फार्मूला, तो टेन का ही लिखेंगे प्रश्न से, टेन थीटा बराबर लंब बटे आधार, ठीक है। तो यहाँ लिखना पड़ेगा टेन साठ डिग्री बराबर क्या हो जाएगा, लंब का मान बीस प्लस एच अब बटे आधार के मान एक्स, ठीक है। तो अब हम फिर इसमें क्या करेंगे, टेन साठ डिग्री का रूट तीन होगा बराबर बीस प्लस एच बट्टा में क्या हो जाएगा एक्स, इसके नीचे नहीं कुछ तो दोस्तों एक हो जाएगा, ठीक है। अब क्या करेंगे, इसको इससे गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, रूट थ्री एक्स बराबर क्या होगा, बीस प्लस एच। अब दोस्तों यह क्या हो गया, देखिए यहाँ x का वैल्यू जो निकला था ना, ये समीकरण एक हो गया और ये क्या हो गया, समीकरण दो हो गया। अब हमको करना क्या है दोस्तों, अब हमको करना क्या है, तो हम अब क्या करेंगे इसमें कि समीकरण एक समीकरण दो में किसका, x का मान रखने पर, ठीक है। अब यहाँ लिख लेंगे हम, ठीक है, यहाँ लिखेंगे समीकरण दो में x का मान रखने पर, ठीक है दोस्तों। अब देखिए समीकरण दो में हम x का मान कैसे रखते हैं, ठीक है। देखिए हम आपको यहाँ बता देते हैं कि समीकरण देख लीजिए, समीकरण दो जो है, तो समीकरण दो है कितना, तो देखिए ये समीकरण दो है, इसको लिखेंगे क्या, रूट तीन एक्स बराबर बीस प्लस एच लिखेंगे। अब देखिए समीकरण दो जो ई था उसमें क्या कहा गया कि समीकरण दो में x का मान रखने पर, देखिए तो x का मान ये है, तो इसको क्या करेंगे, रूट थ्री गुने बीस बराबर क्या होगा, बीस प्लस एच, ठीक है। अब इसके बाद हमको करना क्या है, तो अब करना क्या है सो देखिए, अब इसको गुना कर लेते हैं। देखिए रूट तीन का वैल्यू कितना होगा, एक दशमलव सात तीन दो और गुने बीस बराबर कितना हो जाएगा ये, तो बीस प्लस एच हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों इसको हम गुना कर लेंगे, ठीक है। तो अब हम गुना कर लेंगे तो कितना आ जाएगा, आप भी गुना कर लीजिएगा, चौंतीस दशमलव चौंसठ आ जाएगा, इसको गुना करेंगे तो, और लिख लेंगे बीस प्लस एच लिख लेंगे, ठीक है। अब इसके बाद क्या करेंगे, देखिए अब क्या करते हैं, इसको इधर ले आते हैं, तो लिखेंगे चौंतीस दशमलव इतना, ये प्लस में है तो इधर आएगा माइनस में, बराबर एच हो गया। अब इसको घटाएंगे कितना होगा, चौदह दशमलव चौंसठ बराबर एच। तो आपको बता दें दोस्तों कि यही जो मीनार की ऊंचाई जो हमको निकालना था ना, यही आ गया। तो लिख लेंगे देयरफॉर मीनार की ऊंचाई, मीनार की ऊंचाई कितना हो गया, चौदह दशमलव चौंसठ दोस्तों आ गया। तो यही दोस्तों आंसर हो गया। अब इसके बाद हम लोग देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन क्या होगा दोस्तों, देखिए आप स्क्रीनशॉट पूरा अच्छे से मार लीजिए इसको। अब देखिए अगला नंबर क्वेश्चन हमारा हो जाएगा क्या, चौदह के दूसरा नंबर क्वेश्चन हो जाएगा। दोस्तों आपको बता दें कि अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज लाल बटन दबा करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों। अब दूसरा नंबर क्वेश्चन देखिए क्या है। अब देखिए दोस्तों क्या है कि चौदह का दूसरा नंबर क्वेश्चन लिखा गया है। क्या कह रहा है, मीनार पर दस मीटर लंबा एक झंडा खड़ा है। आप समझ लीजिए कि ये जमीन पर स्थित है। देखिए ये जमीन है, ठीक है, ये जमीन है और यहां से यहां तक एक मीनार है, ठीक है। अब क्या कह रहा है कि एक मीनार पर, समझ गए ना, एक मीनार है ये, एक मीनार पर कितना मीटर झंडा खड़ा है, तो दस मीटर लंबा एक झंडा खड़ा है। कितना, तो दस मीटर लंबा एक झंडा खड़ा है, ठीक है। एक क्या है ये, ये दोस्तों झंडा कहिए इसको, ठीक है, एक झंडा है। तो क्या कह रहा है कि जमीन पर स्थित एक बिंदु झंडे के पाद और शीर्ष का उन्नयन कोण 30 डिग्री। देखिए ये मीनार के शीर्ष का उन्नयन कोण कितना डिग्री है, 30 डिग्री है, ठीक है। और पाद के, तो मतलब ये झंडे के पाद का, तो झंडा ये है, झंडा इसका हो गया कितना, ये साठ डिग्री है। तो क्या कर रहा है हमको, मीनार की ऊंचाई निकालना। दोस्तों यही चीज हमको निकालना है, ठीक है। तो देखिए ये तो हमको पता नहीं है, तो इसको हम क्या मान लेते हैं, एच मान लेते हैं। जो पता नहीं है उसको एक्स मान लेंगे, ये भी पता नहीं है इसको एक्स मान लेंगे। देखिए ये ऊंचाई में, इसलिए अब लिखेंगे ए बी सी और डी लिख लेंगे, ठीक है। अब देखिए इसके बाद हमको करना क्या है, यहाँ लिखते हैं सबसे पहले हल, और इसके बाद क्या लिखेंगे, देखिए इसके बाद हम लिखेंगे क्या, त्रिभुज ए बी सी में, ठीक है, त्रिभुज ए बी सी में। तो देखिए ए बी माना ए बी बराबर क्या है, एच, जो ये क्या का काम करेगा, लंब का काम करेगा, ठीक है, ए बी। और ये बी सी है, ये बी सी क्या चीज़ का काम करेगा, जिसको बी सी को एक्स माने हैं, ये आधार का काम कर जाएगा। और थीटा का वैल्यू क्या है, तीस डिग्री है। दोस्तों हम अभी जो निकाल रहे हैं ना, इस त्रिभुज में हम निकाल रहे हैं, ठीक है, और फिर दोबारा निकालेंगे तो ये पूरे में निकालेंगे, ठीक है। अब इसके बाद देख लीजिए, पहली बात यह समझ लीजिए कि जब भी दो गो अगर थीटा दिया रहे तो आपको सीधा समझ लेना है कि इसमें दो गो समीकरण बन जाएगा, ठीक है। ये बात दिमाग में रखिएगा तो आपको आसानी से क्वेश्चन बनेगा कोई भी। देखिए लंब आधार किस फार्मूला में आएगा, तो यहाँ लिखना पड़ेगा प्रश्न से, प्रश्न से। अब लिखेंगे, देखिए किस फार्मूला में आएगा, तो टेन में आएगा, टेन थीटा बराबर लंब बटे क्या होता है, आधार होता है, ठीक है। अब यहाँ लिखेंगे क्या हम कि टेन तीस डिग्री बराबर क्या होगा, लंब का मान है एच, आधार का मान भी एक्स, समझ गए। अब क्या करना पड़ेगा, टेन तीस डिग्री का वैल्यू कितना होता है, तो एक बटे रूट थ्री होता है। अब लिख लेंगे एच बटे एक्स, ठीक है। अब देखिए इसको इससे गुना कर लेंगे, एक में एक्स से तो एक्स होगा, अब बराबर इसको जो गुना करेंगे तो क्या होगा, रूट थ्री एच हो जाएगा, ठीक। अब इसको हम क्या कर लेंगे दोस्तों, इसको समीकरण एक मान लेते हैं, ठीक है। अब इसके बाद हमको करना क्या है, तो देखिए अब पूरे त्रिभुज में हमको निकालना है, ठीक है। अब पूरे त्रिभुज में तो देखिए आप एक बात बताते हैं, ये पूरे त्रिभुज का निकालेंगे तो बी डी कितना हो जाएगा, एच प्लस दस हो जाएगा, ठीक है। बी डी कितना हो जाएगा, एच प्लस दस हो जाएगा। तो अब यहाँ लिखेंगे हम त्रिभुज डी बी सी में क्या लिखेंगे, अब त्रिभुज डी बी सी में, ठीक है। अब देखिए यहाँ हमको डी बी, डी बी का वैल्यू कितना हो गया, तो एच प्लस दस हो गया, और बी सी हमको कितना पता है, तो एक्स तो पता ही है, जो कि हम माने थे, माना बी सी। तो अब देखिए इसको यहाँ ये क्या चीज़ का काम कर रहा है, तो अभी भी ये लंबे का काम करेगा, मतलब ऊंचाई, और ये क्या होगा, ये आधारे का काम करेगा। लेकिन इसमें थीटा कितना डिग्री दिया हुआ है, तो साठ डिग्री दिया हुआ है, ठीक है। लेकिन अब हम क्या करेंगे, देखिए लंब आधार, तो वही फार्मूला फिर लगाएंगे यहाँ पर, यहाँ पर हम लिख लेते हैं ऐसे प्रश्न से, फिर प्रश्न से लिख सकते हैं, क्या, फिर प्रश्न से, ठीक है। तो अब फिर हमको कौन फार्मूला लगाएंगे, वही tan थीटा बराबर क्या होगा, लंब बटे आधार, यही फार्मूला लगाएंगे। देखिए तो क्या लिखना पड़ेगा, tan साठ डिग्री बराबर लंब का मान कितना हो गया, h प्लस दस, अब बटे आधार के मान x, समझ रहे हैं ना बात को। अब इसके बाद क्या करना है हमको, देखिए tan साठ डिग्री का वैल्यू कितना होगा, रूट थ्री होगा, बराबर क्या लिखेंगे, h प्लस दस बट्टे में क्या होगा, x। अब इसके नीचे नहीं कुछ तो एक लिखना पड़ेगा। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, इसको गुना कर लेते हैं, क्या रूट थ्री एक्स बराबर क्या हो जाएगा, h प्लस दस। अब देखिए दोस्तों ये समीकरण क्या हो गया, तो दो हो गया, ठीक है। अब देखिए यहीं पर दिमाग हम लोग को लगाना है क्या कि देखिए अगर समीकरण दो में x का वैल्यू अगर हम ये वाला रख देते हैं तो आसानी से हमको आंसर निकल जाएगा। तो देखिए हम अब इसको कैसे निकालते हैं। अब देखिए क्या करते हैं, इसको लिखेंगे क्या, यहाँ पर समीकरण दो में x का मान रखने पर, ठीक है। तो अब हम यहाँ लिखेंगे क्या, रूट थ्री एक्स बराबर h प्लस दस। अब क्या करेंगे, देखिए x का वैल्यू क्या है, रूट थ्री एच है, तो हम क्या करेंगे, रूट थ्री गुने x का वैल्यू कितना हो गया, x का वैल्यू रूट थ्री एच बराबर लिखेंगे h प्लस दस। अब देखिए रूट थ्री रूट थ्री के गुना करेंगे कितना हो जाएगा, तो रूट थ्री रूट थ्री के गुना करेंगे दोस्तों तो रूट नौ हो जाएगा, ठीक है। और रूट नौ का वर्गमूल कितना होता है, तो तीन होता है। तो हम अब क्या कर लेंगे, यहाँ लिखेंगे इसके जगह तीन एच बराबर क्या लिखेंगे, एच प्लस दस लिखेंगे, ठीक है। अब इसके बाद हमको करना क्या है, तो देखिए इसको घटा लेंगे, थ्री एच, एच है प्लस में, इधर आएगा माइनस में, बराबर कितना हो गया दस। तो अब क्या होगा, टू एच बराबर दस हो गया, तो एच बराबर क्या होगा दस, आई गुना में है तो यहाँ आ जाएगा भाग में कितना हो गया, तो ये बराबर में पाँच आ गया, ठीक है। तो आपको दोस्तों बता दें कि मीनार की ऊंचाई हमको कितना पता चल गया, तो मीनार की ऊंचाई हमको पता चल गया पांच मीटर पता चल गया, ठीक है। तो यहां पर हम लिख सकते हैं देयरफॉर मीनार की ऊंचाई, ठीक है, मीनार की ऊंचाई बराबर कितना पता चल गया, तो पांच मीटर पता चल गया दोस्तों। यही हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। तो इस तरीका से आप दोस्तों इसको स्क्रीनशॉट मार लीजिए। फिर से बता दें चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज चैनल को लाल बटन दबा के सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और चौदह के देखिए तीसरा नंबर क्वेश्चन क्या है। अब देखिए गाइज अगला क्वेश्चन है चौदह के तीसरा, क्या कह रहा है, भूमि पर एक बिंदु P से, देखिए भूमि पर एक बिंदु, देखिए मान लीजिए यहाँ एक भूमि है, भूमि का मतलब क्या होता है पता है ना, जमीन होता है। और भूमि पर एक बिंदु P से 10 मीटर ऊंचे एक भवन की चोटी, देखिए 10 मीटर ऊंचा क्या है, ये भवन है, ये भवन हो गया, कितना है तो 10 मीटर ऊंचा है, ठीक है। और एक हेलीकॉप्टर जो भवन की चोटी के ठीक ऊपर कुछ ऊंचाई पर जा रहा है, देखिए यहां पर कुछ हेलीकॉप्टर है, अब समझ लीजिए इस प्रकार से हेलीकॉप्टर होगा जो कि ये उड़ रहा है, ठीक है, ये हेलीकॉप्टर है, यहां पर से कुछ ऊंचाई पर है, जो कि इसका ऊंचाई दोस्तों पता नहीं है, ये क्या है, हेलीकॉप्टर कॉप्टर है, ठीक है, जो कुछ ऊंचाई पर जा रहा है, जो कि ये ऊंचाई पता नहीं है तो हम इस ऊंचाई को एच भी मान सकते हैं, ठीक है। अब देखिए क्या कह रहा है, ठीक ऊंचाई पर जा रहा है, उन्नयन कोण 30 डिग्री और 60 डिग्री है। देखिए ये जो है ना यहाँ से यहाँ तक ये 30 डिग्री का कोण बना रहा है, और यहाँ से यहाँ तक ये कितना डिग्री का कोण बना रहा है, तो यहाँ से यहाँ तक ये 60 डिग्री का कोण दोस्तों बना रहा है, ठीक है। अब देखिए हम लोग अब चलते हैं। अब देखिए इसमें 10 मीटर दिया है और क्या कह रहा है हमको निकालने के लिए, हेलीकॉप्टर की ऊंचाई, मतलब यही चीज हमको दोस्तों निकालना है, जो कि हमको मात्र थीटा दोनों का पता है, दोनों कोण का। देखिए दोनों त्रिभुज, दो त्रिभुज है इसमें, और भवन की ऊंचाई हमको पता है, लेकिन जमीन कितना बिंदु के दूरी पर है ये बात दोस्तों हमको पता नहीं है। तो क्या बोल रहा था, भूमि पर एक बिंदु P, देखिए तो मान लीजिए P Q R S ऐसे ही मान लेंगे। अब हम क्या लिखेंगे, ऐसे हल। अब देखिए किसमें निकालना है हमको, यहाँ क्यू पी एस में निकालना है, ठीक है। तो हम लिखेंगे क्या यहाँ क्यू पी एस में, ठीक है, क्यू पी एस में। तो अब हमको लिखना क्या है यहाँ, देखिए अब हमको ये लिखना है क्यू पी, देखिए क्यू पी बराबर कितना होगा, 10 मीटर होगा। थीटा कितना है तो 30 डिग्री है। अब पी एस माना पी एस बराबर कितना है, एक्स मान लेते हैं हम, ये इसको कितना मान लेंगे हम, एक्स मान लेंगे, ठीक है। अब देखिए ये जो पी क्यू जो है ये क्या होगा, तो ये लंब का काम करेगा, मतलब ऊंचाई, ऊंचाई का मतलब समझ लीजिए लंबा है। और ये क्या है, ये आधार है, ये आधार है। तो देखिए लंब आधार कौन फार्मूला में आएगा आपको पता है, तो इसमें हमको क्या लिखना पड़ेगा, प्रश्न से, प्रश्न से लिखेंगे और तब लिखेंगे दोस्तों क्या, यहाँ tan थीटा बराबर क्या होगा, लंब बटे आधार होगा, ठीक है। तो अब हम इसके बाद करना क्या है, सो देखिए यहाँ क्या होगा, tan थीटा का वैल्यू 30 डिग्री बराबर लंब का मान कितना होगा 10, आधार के मान x होगा। tan 30 डिग्री का वैल्यू हो गया एक बटा रूट थ्री बराबर क्या होगा दस बटे एक्स, ठीक है। अब एक में एक्स से गुना करेंगे एक्स होगा, अब 10 में रूट थ्री से गुना करेंगे क्या होगा, दस रूट थ्री हो जाएगा, जो कि समीकरण एक ये हो गया। आपको पहले ही बता दिए हैं, जब अगर दो त्रिभुज दो थीटा अगर दिया रहेगा तो समीकरण एक और समीकरण दो होना ही होना है। अब देखिए ये तो क्यू पी एस में निकाल लिए, अब पूरा में निकालना है, आर पी एस में निकालना है। तो देखिए ये कितना हो जाएगा, आर पी कितना होगा, एच प्लस दस हो जाएगा, जो ये भी लंब का काम करेगा। तो अब देखिए इसमें क्या करना है हमको, यहां दोस्तों लिख लेते हैं क्या, अब त्रिभुज आर पी एस में, ठीक है, आर पी एस में देखिए तो यहां क्या होगा, पी आर बराबर कितना होगा, दस प्लस एच होगा, जो ये लंब का काम करेगा, ठीक है। आर एस ये आधार का काम करेगा जो एक्स है, तो ये क्या हो गया, आधार हो गया। इसमें थीटा कितना है, तो थीटा दोस्तों है सात डिग्री है, ठीक है। तो वही फार्मूला फिर लगाना पड़ेगा, लंब आधार कौन फार्मूला में आएगा, तो टेन में आएगा, तो यही चीज हम यहाँ पर फिर लगाते हैं, ठीक है। यहाँ फिर हम वही चीज लगाएंगे, क्या लिखना पड़ेगा, प्रश्न से, प्रश्न से क्या लिखना पड़ेगा, tan थीटा बराबर लंब बटे आधार, ठीक है। तो देखिए tan साठ डिग्री का वैल्यू क्या होगा, लंब का मान कितना हो जाएगा, एच दस प्लस एच हो जाएगा, आधार के मान एक्स हो जाएगा। देखिए तो अब क्या लिखेंगे, tan साठ डिग्री कितना रूट तीन बराबर दस प्लस एच बटे कितना होगा एक्स, इसके नीचे नहीं कुछ तो एक हो जाएगा, समझ ना बात को। अब इसके बाद हमको देखिए करना क्या है, सो अब इसके बाद दोस्तों हमको करना है, देखिए यहाँ इसको गुना कर लेंगे, रूट थ्री एक्स बराबर कितना हो जाएगा, दस प्लस एच, ठीक है। अब देखिए इसमें करना क्या है, ये तो समीकरण दो हो गया। अब सेम वही प्रक्रिया हमको अपनाना है कि देखिए समीकरण एक में x का वैल्यू रख देंगे, देखिए x का वैल्यू यही ना है, अब x का वैल्यू रख देंगे तो ऊंचाई तो हमको पता आराम आराम से हो जाएगा। तो यही बात हमको लिखना है क्या, समीकरण दो में x का मान रखने पर, ठीक है। तो अब यही रखेंगे क्या, रूट थ्री एक्स बराबर क्या होगा, दस प्लस एच। क्या लिखेंगे, रूट थ्री गुने एक्स का वैल्यू कितना है, तो एक्स का वैल्यू यही है दस रूट तीन बराबर क्या होगा, दस प्लस एच होगा, ठीक। अब इसके बाद क्या करना है, देखिए रूट तीन और रूट तीन के गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। तीन में दस से गुना करेंगे दोस्तों तो तीस बराबर लिखेंगे दस प्लस एच। अब इसको क्या करेंगे, तीस ये प्लस में इधर आएगा तो माइनस में, क्योंकि एक जाति वाले के साथ दोस्तों जोड़ना या घटाना रहता है, तो क्या हो जाएगा, इसको घटा देंगे तो बीस हो जाएगा। तो अब क्या हो गया, बराबर एच। तो बता दे दोस्तों हेलीकॉप्टर की ऊंचाई हमको कितना पता चल गया, तो हेलीकॉप्टर की ऊंचाई यही हमको बीस पता चल गया। तो यहाँ हम लिख सकते हैं क्या, देयरफॉर हेलीकॉप्टर की ऊंचाई कितना पता हमको चल गया, तो 20 मीटर हेलीकॉप्टर की ऊंचाई हमको दोस्तों पता चल गया, जो कि यही इस तरीका से आंसर रहा, जो कि चौदह के कैमा तो तीसरा नंबर क्वेश्चन रहा। अब दोस्तों हम देखेंगे क्या, पंद्रह के पहला क्वेश्चन देखेंगे। अब देखिए दोस्तों कैमा नंबर क्वेश्चन है, पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, क्या है, एक हवाई जहाज से ठीक दाएं और बाएं नदी में दो जहाजों के अवनमन कोण साठ डिग्री। देखिए अब क्या है कि एक हवाई जहाज है, मान लिया समझ लीजिए ये हवाई जहाज है, ठीक है, ये हवाई जहाज है।
क्या कह रहा है, एक हवाई जहाज के ठीक दाएं और बाएं नदी दोनों जहाजों का अवनमन को देखिए, इसमें दो जहाज है, ये एगो बाएं साइड एगो दाएं साइड है, तो अब समझ लीजिए कि इस प्रकार से इस पानी रहा होगा, ठीक है। एक क्या कर रहा है, एक साइड उन्नयन कोण एक साइड अवनयन कोण, मतलब दोनों जहाज के दोनों कतन जो कुछ थीटा का निर्माण हो जाता है, ठीक है, जो कि एक साइड कितना होता है, एक साइड साठ डिग्री का बनता है और एक साइड पैंतालीस डिग्री का कोण बनता है। अब क्या करें, यदि दोनों जहाजों के बीच की दूरी, देखिए ये दो जहाज है, ये दोनों जहाज के बीच की दूरी कितना है, तो एक किलोमीटर है। समझ रहे हैं बात को। अब देखिए हम बताते हैं कि अगर ये इसका भी पता नहीं है और इसका भी हमको पता नहीं है, लेकिन ये पता है कि दोनों के बीच की दूरी एक किलोमीटर है। अगर आपको बता दें कि ये एक्स किलोमीटर होगा तो ये कितना होगा, तो एक में से एक्स घटा देंगे तो ये इतना किलोमीटर हमको पता चलेगा। तो इस प्रकार से आप त्रिभुज इसमें दो गो है, देखिए ए बी सी डी, ठीक है। तो देखिए बी सी का आधार कितना पता चल गया एक्स, और सी डी का आधार हमको वन माइनस एक्स पता चल गया। अब क्या करना है, बारीकी से दोनों त्रिभुज का वैल्यू पता कर लेना है और जो आएगा दोस्तों तो वही हमको क्या हो जाएगा, जहाज की ऊंचाई हमको पता आराम आराम से हो जाएगा। तो जहाज की ऊंचाई तो पता नहीं है दोस्तों, तो हम इसको एच मान लेते हैं, ठीक है। अब हम लिखेंगे क्या, हल, हल लिखेंगे और इसके बाद हम क्या करेंगे, अब देखिए कौन त्रिभुज है, त्रिभुज ए बी सी लिखेंगे, त्रिभुज ए बी सी में, ठीक है, त्रिभुज ए बी सी में। अब देखिए त्रिभुज बी सी, पहले तो हम लिख लेते हैं माना। एक बात बता दें दोस्तों कि देखिए एगो ये त्रिभुज है और एक ये त्रिभुज है, दोनों त्रिभुज के लिए ऊंचाई तो समान ही है, ऊंचाई इसमें एच ही है दोनों त्रिभुज के लिए दोस्तों, ठीक है। अब इसके बाद क्या करते हैं, देखिए माना ए सी क्या होगा, एच होगा, जो ये क्या चीज का काम करेगा, ऊंचाई अर्थात ये लंब का काम करेगा फॉर्मूला के अनुसार, ठीक है। इसमें थीटा का वैल्यू कितना है हमको, तो साठ डिग्री पता है, लेकिन बीसी का वैल्यू कितना है, तो बीसी का वैल्यू हमको एक्स पता है। अब देखिए ये एक्स क्या चीज का काम कर रहा है, तो आधार का काम ही कर रहा है ना। तो देखिए लंब आधार किस फार्मूला में आएगा, तो tan थीटा में तो आएगा ही, तो हमको क्या लिखना पड़ेगा यहाँ प्रश्न से, ठीक है, यहाँ लिखेंगे tan थीटा बराबर लंब बटा आधार। अब क्या लिखेंगे यहाँ, tan थीटा का वैल्यू साठ हो गया बराबर लंब का मान कितना हो जाएगा, लंब मतलब ऊंचाई, तो एच हो गया, आधार के मान कितना है तो एक्स पता है। अब हमको क्या करना है, tan साठ डिग्री का वैल्यू कितना होगा, रूट थ्री बराबर क्या होगा, एच बटे एक्स होगा। अब इसके नीचे नहीं कुछ तो एक, अब हम दोस्तों क्या कर लेंगे, अब यहाँ कुछ करना है हमको ऐसे। अब देखिए इसको गुना करेंगे हम, पहले तो इसको गुना कर ले, एक में एच से गुना करेंगे तो क्या होगा, एच होगा, और इसको गुना करेंगे रूट थ्री इंटू एक्स हो जाएगा, इतना हो जाएगा। अब इसको हम क्या कर लेते हैं, इसको हम समीकरण एक प्राप्त कर लेते हैं, मान लेते हैं, ठीक है। और देखिए दोस्तों x का वैल्यू जो आएगा ना, यही समीकरण एक में रख देंगे तो हमको h का वैल्यू पता चल जाएगा। लेकिन अब क्या करना है, अब फिर दूसरे त्रिभुज में निकालना है, किसमें, ए सी डी, चाहे ए डी सी में निकालना है, ठीक है। तो यहाँ लिखना पड़ेगा हमको क्या, अब त्रिभुज, अब त्रिभुज ए डी सी में, ठीक है। तो देखिए ए सी, ए सी दोनों के लिए तो समान ही रहा, ए सी क्या है, एच है, जो ये क्या चीज का काम करता था, लंब का। और सी डी ये क्या है, एक माइनस एक्स क्या है, तो ये आधार है। और थीटा किसे है इतना, तो 45 डिग्री है। तो देखिए लंब आधार किस में आएगा, तो लंब आधार देख लीजिए अब किसमें आएगा, सो ठीक। तो देखिए लंब आधार टेन में आएगा, तो लिखेंगे यहाँ टेन थीटा बराबर क्या होगा, लंब बटे आधार होगा। अब यहाँ लिखेंगे क्या, टेन पैंतालीस डिग्री बराबर क्या होगा, लंब के मान इसमें कितना हो जाएगा, तो एच, आधार के मान क्या है, एक माइनस एक्स, ठीक है। अब क्या करना है, देखिए टेन पैंतालीस डिग्री का मान एक होगा बराबर एच बटे एक माइनस एक्स। अब क्या करेंगे, इसके नीचे नहीं कुछ तो एक, अब इसको गुना कर लेंगे। देखिए एच बराबर क्या होगा, यही एक माइनस एक्स हो जाएगा। तो दोस्तों समीकरण ये क्या हो गया, तो समीकरण दो हो गया। अब देखिए हमको क्या करना है, अब समीकरण दो में किसका मान रखेंगे, यही एच का मान रख लेंगे। तो यहाँ लिखेंगे समीकरण दो में x का मान रखने पर, ठीक है। तो देखिए अब इसको लिखते हैं h बराबर क्या होगा, एक माइनस एक्स, तो h का वैल्यू कितना है, यही रूट थ्री एक्स बराबर क्या होगा, एक माइनस एक्स। अब इसको क्या करना पड़ेगा, ऐसे करेंगे, देखिए root three x plus minus में इधर आएगा प्लस में बराबर एक करेंगे, ठीक है। अब देखिए इस दोनों में कॉमन कितना हो जाएगा, तो दोनों में कॉमन एक्स हो जाएगा, तो एक्स लेंगे कॉमन तो क्या होगा, रूट थ्री प्लस एक बराबर क्या होगा, एक। अब देखिए दोस्तों इसके आगे हमको करना क्या है, तो देखिए इसके आगे क्या करना है, सो देखिए लिखा है कितना, ये लिखा है, लिखा है इस पर कि x into root three plus one बराबर क्या है, एक। यही चीज़ दोस्तों यहाँ लिखा हुआ है, जो कि यहाँ हम उतार लिए हैं। अब इस पर हम यहाँ सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। अब देखिए क्या करेंगे, अब x बराबर लिखेंगे क्या होगा, एक बट्टे क्या होगा, रूट थ्री प्लस वन होगा। अब देखिए दोस्तों इसको क्या करना है हमको, अब यहाँ थोड़ा लंबा प्रोसेस है दोस्तों, अब इसको हरों का परिमेयकरण करना पड़ेगा, ठीक है। अब देखिए क्या करते हैं, एक बट्टे रूट थ्री प्लस वन, हरों का परिमेयकरण करेंगे तो क्या होगा, हर से अंश और हर में दोनों में गुना करना पड़ेगा। अगर यहाँ प्लस है तो माइनस से दोस्तों इसमें गुना हम लोग कर लेंगे। अब इसको क्या करेंगे, एक में इतना से गुना करेंगे इतना ही होगा, और इसका क्या होगा, रूट थ्री और रूट थ्री। देखिए इसको कोष्ठ में अगर ऐसे ले लेंगे तो इसमें अंतर है क्या चीज़ का, तो अंतर सिर्फ प्लस माइनस का अंतर है, ठीक है। तो देखिए दो गो रूट तीन है तो दो गो रूट तीन का है ना स्क्वायर, प्लस माइनस माइनस, दो गो एक है तो एक का स्क्वायर लिख लेंगे। अब इसके बाद दोस्तों हम क्या करेंगे, देखिए रूट थ्री माइनस एक में, अब रूट थ्री का स्क्वायर कितना होगा, रूट नौ माइनस एक का स्क्वायर एक हो जाएगा। अब इसके बाद हमको क्या करना है, तो आप देखिए रूट थ्री माइनस एक, नौ का वर्गमूल तीन माइनस एक, अब इतना कितना हो जाएगा, देखिए रूट थ्री माइनस एक बटे क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों ये x का वैल्यू हमको पता चल गया है, लेकिन हमको निकालना क्या है, हमको पता करना है क्या, ऊंचाई दोस्तों हमको पता करना है। देखिए यही ऊंचाई जो है ना कि हम लोग को पता करना है। तो अब ऊंचाई पता करने के लिए क्या करना पड़ेगा, तो ऊंचाई पता करने के लिए एक ही काम मात्र करना है क्या कि हम समीकरण एक जो है, समीकरण जो यहाँ एक है, समीकरण एक में क्या करते हैं हम, x का मान जब रख लेंगे तो हमको आराम आराम से पता चल जाएगा कि इसका ऊंचाई कितना है। तो देखिए क्या करते हैं, यहाँ पर हम लिख लेते हैं। अब लिखते हैं समीकरण एक में x का मान रखने पर, देखिए तो समीकरण एक में हम रख लेंगे तो देखिए h बराबर क्या था, रूट थ्री इंटू एक्स था। अब क्या हो गया, देखिए रूट थ्री x का वैल्यू कितना है, x के वैल्यू यही है, रूट थ्री माइनस एक, अब बटे में क्या दो होगा। अब इसको हमको क्या करना है, सो देखिए, देखिए इसको इससे गुना करेंगे फिर इसको इससे, रूट तीन रूट तीन के गुना करेंगे तो तीन होगा, अब माइनस रूट तीन में एक से गुना करेंगे तो रूट तीन होगा, अब बट्टे में यहाँ दो हो गया, ठीक है। अब इसके बाद देखिए इसमें करना क्या है, यहाँ पर लिख लेते हैं, ठीक है। देखिए ये तीन है, अब माइनस इसको क्या करना है, रूट तीन का वैल्यू कितना होगा, एक दशमलव सात तीन दो, अब बटा में क्या हो जाएगा, ये दो हो जाएगा। अब इसको दोस्तों हम लोग घटा लेते हैं, ठीक है। अब इसको देखिए घटाएंगे तो अब क्या होगा, यहाँ पर घटाते हैं दोस्तों, वीडियो को आप पूरा पूरा देखिए जो कि आपको बेहतरीन तरीका में समझ में आएगा। देखिए तो यहाँ लिखेंगे तीन दशमलव, यहाँ देखिए एक दशमलव कितना है सात तीन दो, तो यहाँ तो कुछ नहीं है तो जीरो जीरो लिख लेंगे, क्या हो जाएगा ये आठ, नौ में से तीन गया छः, सात दशमलव एक, मतलब कितना आ जाएगा तो एक दशमलव सात छः आठ बटा में दो आ जाएगा। जब इसको भाग देंगे दोस्तों तो जीरो दशमलव कितना हो जाएगा आठ आठ चार, मतलब समथिंग दोस्तों इस प्रकार से क्या हो जाएगा हमारा ये आंसर आ जाएगा। तो दोस्तों हम आपको बता दें कि अभी तक अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाल बटन दबा करके और चैनल को आप लोग सब्सक्राइब।